नमस्कार किसान वेईयो, FMC कमपनी के ओर से आप सभी का स्वागात अभिनादन करता हूँ आज हमारा यहाँ पर उपस्तित होने का करण यह है कि सोयाबिन की फसल में हम आपको खरपतवार नियंतरन की जानकारी देंगे जो हमारे पास सीधा प्रसाडन रहेगा लाइफ चरीके से आपको देंगे और आज हम यहाँ पर ग्राम भगवान पूरा तैसिल खालवा जिला खंडवा उपस्तित है तो आज का हमारा यह लाइफ फील्डे सुरुवात करने से पहले आपको एफमसी के बारे में परिच्छे देदेऊ आपका एफमसी विस्प की पाचिवे नंबर की बड़ी कंपनी है भारत की दूसरे नंबर की बड़ी कंपनी है और सात हजार स्जादा करुमचारी यहाँ पर काम करते हैं 26 वी निर्मान को केंद्र हैं और तेविस अनुसंदान केंद्र हैं अलाना 30,000 करोड का कारोबार करती है जिसमें से 25 करोड हम लोग अनुसंदान केंद्र पर हर करते हैं 2018 में सबसे बेस्ट एगरो आवार्ट सम्मानित किया गया FMC कंपनी को और मेरा नाम मेरा परीचे की बात करूँ तो मिरा नाम राजु विश्वगर्मा है मैं खंडबा जी ले का सोयाबिन का जो छित्र है उसका हधित करता हूं और आज सोयाबिन के खेत में जो हमारा उद्दे आज मुकहस् मुकाती जी के साथ जानेंगे तो सोयाबिन की फसल में खरपतवार करना एक बड़ी चुनोती है जो हर समय हमें परिशान करती है आज के समय की बात करूँ तो सोयाबीन के अंदर कुछ जिद्धी खर्पतवार ऐसे है जो नियंतर नहीं हो पाते हैं इसी को देखते हुए सोयाबीन की फसल में FMC ने एक नए उत्पात लांच किया है जिसका नाम है अथोर्टिन नेक्स अथोर्टिन न अधर चलते हैं जैसा कि आप यहां पर दो देख रहे हो एक यहां पर गंट्रोल प्लॉट है एक यहां पर आफोर्टिन नेक्स का प्लॉट है लेने का दाज़िए कि हां किसान द्वारा प्रेप्टिस की गई है इसमें कोई भी दवाई नहीं डेली है पहले हम देखते हैं क कौन-कौन करपतवार आये हैं इससे करपतवार होने से हमारी फसल पर क्या असर पड़ा है इसले प्रतिस परदा जो हुई है आईए देखते हैं तो जैसे आप इस पसरूप से आप देख सकते हो कि हाँ पर सोयाबीन में खरपतवार नियंत्रन न होने के कारण प्रतिस बादा हुए कीटों का प्रकोप हुआ है यहां पर फसल की जो शुरुवाती आवस्ता में जो ग्रोध थी जो 45 दिनों दग हम लोग बोलते हैं कि उसकी मुख्या आवस्ता होती सोयाबिंगी 45 दिनों दग उसकी बड़वार की वहां पर खरपतवार ने पूरी अपनी जगा ल लिए उसमें बहुत सारा अनेक प्रकार का घास हुआ है और जिसमें दवे डली है उसमें एक भी घास नहीं दिख रहा है तो जैसे आप इस पर देख रहे हो कि हाँ पर आप इसमें अपने बात करें कि बीमारियों का तो प्रकोफ हुआ ही है साथ साथ में इसकी बढ़वार करते हैं या उसको नहीं कर पाते हैं यहां पर हम देखेंगे कोई एक तो प्रतिस प्रधादों करता है यह खर्पतवर लेकिन सामान ने खर्पतवार नासों को से भी हमारे कुछ जिद्धी खर्पतवार नियंतर नहीं होते जिससे हमारी सोयाबिन की फसल में प्रतिस परदा बढ़ जाती है अच्छी गुणवक्ता और अच्छे उत्पदन किसान भाई नहीं ले पाते हैं और हमारी सोयाबिन की फसल में जो की मुख्य आवस्ता 45 दिनों की है वहां तक कहीं न कहीं हम लोग जो खर्चा करते हैं दवाईयों का डोरा चलाना या निंदाई करना उसों करने के बाद भी हम संतुस नहीं हो पाए तो आए जानते हैं कि FMC कंपनी का अथोटी नेक्स्ट है तो किसान भाईयों जैसे कि आप देख रहे हो कि जो प्लॉट हमने अभी देखा थोड़ी देर पहले उहां पर दवाई का उपयोग नहीं था अथोटी नेक्स का यहां पर उपयोग किया गया है आप इस पस रूप से देख सकते हो कि कोई भी खरपत्वार यहां पर नहीं ह है आप इहां पर इस पस रूप से देख सकते हो कोई भी खरपत्वार यहां फसल के अंदर नहीं है और फसल की जो बड़वार है रोनक है और जो उसका उठाव है कहने का मतलब अगर खरपत्वार नहीं होगा सोयाबिन की फसल में तो हमारी सुरुवाती जो आवस्ता है 45 द क्या क्या अंतर मिला और कौन-कोन से खरपत्वार कंट्रोल हो चुके हैं और सोयाबिन के हैट बहुत अच्छी है अगर जिसमें घास है उसमें हैट छोटी है देड़ गुना बढ़ी है तो कहने का मतलब अगर खरपत्वार नहीं है शुरुवाती आवस्ता से ही हम लोग अ करते हैं तो हमारी प्रतिस परदा है वह जीरो हो जाएगी खरपत्वार में और हमारी जो शुरुवाती बढ़वार मिलेगी सुवायबिन में वह मिलेगी उससे बढ़वार अच्छी होगी जो खाद पानी है पूरा खात पानी पूरा उसको फसल को लगेगा जिस से हमें उत्पादन अच्छा मिलेगा कीटों का प्रकोब नहीं होगा बिमारियों का प्रकोब नहीं होगा कुछ उस पे उत्पादन में असर नहीं आएगा तो आप इस पस रूप से यहाँ पर देख सकते हो कि कोई भी जिस तरीके से हम यहाँ देखे तो बिल्कुल साफ सुत्रा खेत है क्लियर तरीके से आपको दिखाई दे रहा है है कोई भी बिमारियों काटेक नहीं है और बिल्क के बेनिफीट है तो हमने यह प्लॉट करीब 12 मार्च को लगाया था 2021 में और आज यह करीब 40 दिन का हो चुका है हम लोग गर्मी के समय यह प्लॉट लगाया है अब थोटे नस्य उप्यों की बात करूँ तो यह पाउडर फॉर्म में अवलेबल है आदा किलो प्रती एकड क के अंदर हमें इसका उप्यों करना है वी जुगने से पहले उप्यों करते समय साप पानी ले कट नोजल का उप्यों करें और आच्छी तरह गोल बनाए सोयाविन की बोनी करने से 0-48 गंटे के अंदर आपको इस दवाई का अथोटे नेक्स का उप्यों करना है अगर आप सह प्रवाती दोर में आपने निजात पाली तो आने वाले समय में आपकी फसल जो है इस तरीके से लहलाती दिखेगी और कोई भी इस पे कीटों का प्रकोपोल ज्यादा उस पे अटेक निकर पाएगी इससे हमें उत्पादन गुनोत्ता दूनों मिलेगी तो आये कुछ चारे हमने निकाल के रखे हैं हमाँ पर टेबल पर तो वो भी देखते हैं कि कुन कोई से करपतो और हमारे पास अभी मौजूद है है तो हम किसान भाई से जानेंगे अभी हम लोग जो खेत में देखा हमने डिमोस्टेशन जो अठर्टेश का फाइदेश्ट अधिए तो हमारे खेत में जो खर्पतवार मोजूद है उसमें हम हमारी लोकल भासा में नाम जानना चाहेंगे भी आसे कि वह करप्या करके बताए कि हम अपने खेत में गोन-गोन से खर्पतवार अभी उपस्तित है जो नियंत्रन हुए है भी यह सगरीपत्ति का सावा बोलते हैं यह गोकरू बोलते हैं इसको इसको चौलाई बोलते हैं इसको अपना केनिया बोलते हैं यह बत्वा मतलब बत्वा बोलते हैं जो दूदी बोलते हैं यह छोटी दूदी बोलते हैं गाजर गास है यह फटाके वाला चाहरा है तो जैसे आपने देखा सकरी पति चौर्डी पति दोनों प्रकार के खरपतवार जोकि जिद्दी खरपतवार है अगर यह माने की अगर सामान हर पटवारों के तुल्णा में कापी भैतरिन तो भाईया के कुछ अनुभव हम जानेंगे कि आने वाले समय में ये कितने एकड में यूज कराएंगे और अन्य किसान भाईयों को भी क्या सला देंगे तो आपने जो अनुभव सेर किया उसके लिए बहुत धन्यवाद और हम यहीं उमिद करते हैं कि आने वाले समय में आपकी फसल का अच्छा उत्पदन हो और अथोर्टी नेक्ता जरूरूर्प्यों करें जिरो से 48 घंटे के अंदर और बहतर परिणाम पाएं सुरुवाती तोर से ही सोयाबीन की खर्पतवारों पर निजात पाएं और हम यह कह सकते हैं कि उगया सिर्फ सोयाबीन धन्यवाद किसान भाई कि उगया सकते हैं